नमस्कार, विजन आईएएस के न्यूज़ टुडे के इस अंक में आप सभी का स्वागत है। इस अंक में हम आपके लिए लेकर आए हैं यूपीएससी परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण कुछ अहम खबरें। इस अंक की सबसे पहली खबर आपदा प्रबंधन से संबंधित है। हाल ही में आपदा अनुकूल अवसंरचना के लिए गठबंधन यानी coalition for disaster resilient infrastructure CDRI की वार्षिक बैठक का तीसरा संस्करण आयोजित किया गया है। ऐसा बुनियादी ढांचा जिस पर किसी भी प्रकार की प्राकृतिक या मानव निर्मित आपदा का लगभग नगण्य प्रभाव पड़ता है, उसे आपदा अनुकूल संरचना यानी डीआरआई के रूप में जाना जाता है। आपदा अनुकूल संरचना के तहत संरचनात्मक उपायों में आपदा जोखिम को प्रतिबिंबित करने के लिए अभियांत्रिकी डिजाइन और मानकों को समायोजित करना शामिल है, जैसे बाढ़ नियंत्रण प्रणाली, इमारतों की रेट्रोफिटिंग आदि। गैर संरचनात्मक उपायों में जोखिम संवेदनशील योजना, संस्थागत ढांचे को लागू करना, आपदा मानचित्रण, पारिस्थितिकी तंत्र आधारित प्रबंधन और आपदा जोखिम वित्त पोषण आदि शामिल है। आइए अब आपदा अनुकूल अवसंरचना के लिए गठबंधन के बारे में जानते हैं। सीडीआरआई एक स्वैच्छिक बहुहितधारक अंतर्राष्ट्रीय समूह है जिसमें सरकार, संयुक्त राष्ट्र की एजेंसियां, निजी क्षेत्र आदि शामिल है। ये गठबंधन बुनियादी ढांचा प्रणालियों में जलवायु और आपदा संबंधी जोखिमों के प्रति अनुकूलता का विकास करते हैं। इसकी घोषणा भारत के प्रधानमंत्री ने संयुक्त राष्ट्र जलवायु कार्रवाई शिखर सम्मेलन 2019 के दौरान की थी। सीडीआरआई सदस्य देशों के लिए आपदा से होने वाली मृत्यु एवं आर्थिक हानि को कम करने संबंधी लक्ष्यों का निर्धारण करेगा और सतत विकास लक्ष्यों की प्राप्ति के लिए प्रयास करने के लिए उन्हें प्रेरित भी करेगा। ये आपदा जोखिम न्यूनीकरण के लिए सेंडाई फ्रेमवर्क और पेरिस जलवायु समझौते के बीच की कड़ी के रूप में भी कार्य करेगा। सीडीआरआई की शासी परिषद इसका सर्वोच्च नीति निर्माण निकाय है। भारत और ब्रिटेन इसके सह अध्यक्ष हैं। इस अवसर पर प्रधानमंत्री ने सर्वाधिक सुभेद्य देशों और प्रमुख बुनियादी ढांचा क्षेत्रों, विशेष रूप से स्वास्थ्य एवं डिजिटल बुनियादी ढांचे में अनुसंधान व विकास संबंधी चिंताओं को संबोधित करने में सीडीआरआई की भूमिका को रेखांकित किया है। अगली खबर अंतरिक्ष क्षेत्र से संबंधित है। हाल ही में ब्लैक होल अभिवृद्धि चक्रिका से पवनों की संभावित उत्पत्ति की जांच की गई है। विज्ञान और प्रौद्योगिकी विभाग के अंतर्गत एक स्वायत्त संस्थान आर्यभट्ट प्रेक्षण विज्ञान शोध संस्थान के वैज्ञानिकों ने अभिवृद्धि चक्रिका से पवनों की उत्पत्ति की जांच की है। दरअसल अभिवृद्धि चक्रिका यानी एक्रेशन डिस्क एक संरचना है जो ब्लैक होल के चारों ओर कक्षा में बिखरे हुए गतिशील छोटे बड़े पिंडों द्वारा बनती है। जैसे ही गैस और धूल के कण ब्लैक होल की ओर आकर्षित होते हैं तो वे इसके चारों ओर एक चक्रिका यानी एक्रेशन डिस्क का निर्माण करते हैं। चक्रिका में जैसे जैसे इन पिंडों की मात्रा बढ़ती जाती है तो ये डिस्क लाखों डिग्री से भी अधिक तापमान तक गर्म हो जाती है। ब्लैक होल की ओर आकर्षित होने वाले पिंडों का एक अंश पवनों के रूप में निष्कासित होता है। मंदाकिनीय केंद्रक से सघन गैस के प्रवाहित होने और मंदाकिनीय प्रभामंडल से पवनों का भीतर की ओर प्रवाह अवरुद्ध होने की वजह से पवनें ब्लैक होल से युक्त उस आकाशगंगा के विकास को आकार प्रदान करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती हैं।
ब्लैक होल अंतरिक्ष में एक ऐसा स्थान है जहां गुरुत्वाकर्षण बल इतना अधिक प्रभावी होता है कि प्रकाश भी उससे बाहर नहीं निकल सकता। यह गुरुत्वाकर्षण बल इतना प्रभावी होता है कि वो किसी पदार्थ को एक छोटे से स्थान में संकुचित कर देता है। ये तब घटित हो सकता है जब किसी विशाल तारे के जीवन का अंतिम चरण जारी हो। हाल ही में खगोलविदों ने एक सुपरमैसिव ब्लैक होल को स्वयं विचरण करते हुए पाया है। सुपरमैसिव ब्लैक होल को अपने चारों ओर J zero four thirty seven plus two four five six नामक आकाशगंगा की गति से अलग गति करते हुए देखा गया है। अगली खबर देशज लोगों से संबंधित है। संयुक्त राष्ट्र के आर्थिक और सामाजिक मामलों के विभाग United Nations Department of Economic and Social Affairs UN DESA द्वारा वर्ल्ड इंडिजिनस पीपल्स रिपोर्ट जारी की गई। आइए अब आपको बताते हैं रिपोर्ट में रेखांकित किए गए मुद्दों के बारे में। देशज लोग अपनी भूमि, क्षेत्र और संसाधनों से संबद्ध उनकी पहचान, कल्याण और संस्कृति के केंद्र में हैं। निष्कर्षण उद्योग परिचालनों, कृषि व्यवसाय आधारित वृक्षारोपण, बुनियादी ढांचे के विकास और संरक्षण संबंधी पहलों के संदर्भ में अपने अधिकारों का दावा करने के दौरान देशज लोगों को चुनौतियों का सामना करना पड़ता है। उदाहरण के लिए वर्ष 1927 में भारत वन अधिनियम में प्रारूप संशोधन से वन अधिकार में मान्यता प्राप्त स्वदेशी लोगों के वन अधिकारों के समक्ष खतरा उत्पन्न हो सकता है। ऐसे अधिकारों की औपचारिक मान्यता और वास्तविक कार्यान्वयन के बीच एक व्यापक अंतराल मौजूद है। उदाहरण के लिए भारत में वन अधिकार अधिनियम के तहत सामुदायिक भूमि के दावों के 46 प्रतिशत से अधिक मामलों को अवैध आधारों पर अस्वीकार कर दिया गया है। देशज महिलाओं ने भूमि के साथ देशज लोगों के पारंपरिक संबंधों में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। इसके बावजूद भूमि अधिकारों से संबंधित उनकी विधिक स्थिति लैंगिक भेदभाव और निर्धनता से संबंधित बाधाओं द्वारा अवरुद्ध है। सतत विकास लक्ष्यों के परिणाम भूमि और संसाधनों के प्रबंधन, पर्यावरण सुरक्षा और जलवायु परिवर्तन जैसे तरीकों पर निर्भर है। इसके लिए रिपोर्ट में कुछ सुझाव भी दिए गए हैं, जैसे देशज पारंपरिक भूमि की प्रभावी रूप से पहचान और सीमांकन के लिए एक सुलभ और लागत प्रभावी तंत्र होना चाहिए। महिलाओं, बच्चों और युवाओं सहित देशज आबादी के भीतर विशेष रूप से सुभेद्य समूहों पर विशेष ध्यान दिया जाना चाहिए। वाणिज्यिक गतिविधियों के संरक्षण या अन्वेषण से संबंधित नीतियां और कार्यक्रम देशज लोगों के अधिकारों के संबंध में पूर्णतः संगत होने चाहिए। रणनीतिक भूमि नियोजन में देशज लोगों की भागीदारी सुनिश्चित की जानी चाहिए। राष्ट्रीय मानवाधिकार संस्थानों को देशज लोगों के अधिकारों का समर्थन करना जारी रखना चाहिए। अपनी पैतृक भूमि और क्षेत्रों के मानचित्रण और सीमांकन के लिए देशज लोगों को प्रशिक्षण और सहायता प्रदान की जानी चाहिए। देशज महिलाओं के लिए निष्पक्ष और प्रभावी शिकायत तंत्र उपलब्ध होना चाहिए। महिलाओं के विरुद्ध भेदभावों के सभी रूपों के उन्मूलन पर अभिसमय को पूर्ण रूप से लागू करना चाहिए। सतत विकास लक्ष्यों की रिपोर्टिंग में सुरक्षित भूधृति अधिकारों संबंधी देशज लोगों के आंकड़ों में भूमि और संसाधनों पर उनके प्रथागत अधिकारों यानी लैंड टेन्योर या भूधृति संबंधी प्रावधानों को शामिल करना चाहिए।
अगली खबर पड़ोसी देशों से व्यापार संबंधों पर आधारित है। बांग्लादेश से भारत को खाद्य उत्पाद की प्रथम खेप अंतर्देशीय जलमार्ग के माध्यम से भेजी जाएगी। खाद्य उत्पाद की ये पहली खेप नरसिंगड़ी बांग्लादेश के पलाश से भेजी गई है। ये प्रोटोकॉल में निर्धारित मार्गों पर अंतर्देशीय जलमार्गों का उपयोग करके कोलकाता पहुंचेगी। सितंबर 2020 में नवीन प्रोटोकॉल मार्ग पर प्रथम शिपमेंट सीमेंट की खेप के साथ आरंभ हुई थी। ये खेप बांग्लादेश के दौड़कंडी से त्रिपुरा के सोनामुरा को भेजी गई थी। वर्ष 1972 में भारत और बांग्लादेश के बीच अंतर्देशीय जल व्यापार और पारगमन मार्ग प्रोटोकॉल पर हस्ताक्षर किए गए थे। ये अंतर्देशीय जलमार्ग मार्गों और तत्काल विश्राम के लिए पत्तनों से संबंधित समझौते के लिए प्रावधान करता है। मई 2020 में protocol for inland water trade and transit यानी PIWTT के परिशिष्ट में नए मार्गों और पोर्ट्स ऑफ कॉल को शामिल किया गया था। आइए अब आपको बताते हैं PIWTT का महत्व। ये पूर्वोत्तर क्षेत्र के लिए विकास और समृद्धि के समावेशन के लिए एक व्यवहार्य पारगमन मार्ग उपलब्ध करवाता है और सीमित भूमि आधारित कनेक्टिविटी यानी चिकन नेक कॉरिडोर पर सामरिक चिंताओं को संबोधित करता है। परिवहन का किफायती, तेज, सुरक्षित और पर्यावरण के अनुकूल साधन प्रदान करता है। इसके अलावा सांस्कृतिक और विरासत संबंधी पर्यटन का नवीन गंतव्य उपलब्ध कराता है। साथ ही पारंपरिक हस्तशिल्प और हथकरघा तक बाजार पहुंच सुनिश्चित करता है। इसी तरह कलादान परियोजना कोलकाता को म्यांमार के रखाइन प्रांत के सितवे पत्तन से जोड़ती है। म्यांमार में ये कलादान नदी के नौवहन मार्ग के माध्यम से सितवे पत्तन को चिन प्रांत के पलेतवा से जोड़ेगा। इसके बाद पलेतवा से सड़क मार्ग द्वारा मिजोरम तक संपर्क स्थापित किया जाएगा। अगली खबर उच्चतम न्यायालय से। उच्चतम न्यायालय के अनुसार चार करोड़ राशन कार्डों को आधार से नहीं जोड़ने पर रद्द किया जाना अत्यंत गंभीर कार्रवाई है। उच्चतम न्यायालय में दायर एक याचिका में ये जानकारी दी गई है कि आधार और बायोमेट्रिक प्रमाणीकरण पर अत्यधिक बल देने से लगभग चार करोड़ राशन कार्ड अप्रभावी हो गए हैं। ऐसा मुख्य रूप से आइरिस की पहचान और अंगूठे की छाप जैसी तकनीकी प्रणाली के प्रचलन और आधार पास में नहीं होना, ग्रामीण एवं सुदूरवर्ती क्षेत्रों में इंटरनेट का सुचारू उपयोग नहीं होना आदि की वजह से माना जा रहा है। आइए अब आपको बताते हैं कि आधार कहाँ पर आवश्यक है। ये कल्याणकारी योजनाओं जैसे सार्वजनिक वितरण प्रणाली, एलपीजी और मनरेगा में आवश्यक है। आयकर रिटर्न, पैन कार्ड आदि से जोड़ने में महत्वपूर्ण है। इसके अलावा ये बैंक खाता खुलवाने, सिम कार्ड खरीदने, निजी कंपनियों में, स्कूल में बच्चों के प्रवेश के लिए यह कई प्रवेश परीक्षाओं जैसे नीट, विश्वविद्यालय आयोग एवं सीबीएसई आदि में अनिवार्य नहीं है।
राशन कार्ड सार्वजनिक वितरण प्रणाली या लक्षित सार्वजनिक वितरण प्रणाली के तहत उचित मूल्य की दुकान से आवश्यक वस्तुओं की खरीद के लिए राज्य सरकार के प्राधिकार के अंतर्गत जारी एक दस्तावेज है। पीडीएस को द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान युद्धकालीन राशनिंग उपाय के रूप में प्रस्तुत किया गया था। 1990 के दशक में इसे पहाड़ी और दुर्गम क्षेत्रों में खाद्यान्न पहुँच में सुधार करने तथा निर्धनों को लक्षित करने के लिए दोबारा संरचित किया गया था। इसके बाद निर्धनों पर ध्यान केंद्रित करने के लिए टीपीडीएस को वर्ष उन्नीस सौ सत्तानवे में लॉन्च किया गया था। एक राष्ट्र एक राशन कार्ड प्रणाली के अंतर्गत आधार और राशन कार्ड को जोड़ने का प्रस्ताव किया गया है। इसके अनुसार कार्ड धारकों को सार्वजनिक वितरण प्रणाली के तहत लाभ प्राप्त करने के लिए अपने आधार और राशन कार्ड को अपने मोबाइल नंबर से जोड़ना होगा। आधार, राशन कार्ड और मोबाइल नंबर को जोड़ने से फर्जी राशन कार्ड की पहचान करने में सुगमता होती है। राशन कार्ड की राज्य के भीतर और अंतर्राज्यीय पोर्टेबिलिटी प्रदान करने में सहायक है और खाद्यान्न वितरण संबंधी अनियमितता तथा लीकेज को रोकने में सहायता प्राप्त होती है। आइए अब नजर डालते हैं कुछ संक्षिप्त किंतु महत्वपूर्ण खबरों पर। लोकसभा ने विनियोग विधेयक 2020-21 को पारित किया। विनियोग विधेयक 2020-21 सरकार को अपने कार्यक्रमों और योजनाओं के कार्यान्वयन के साथ-साथ अपने कार्यों के लिए भारत की संचित निधि से 110 ट्रिलियन रुपए से अधिक राशि के आहरण के लिए अधिकृत करता है। विनियोग विधेयक का अधिनियमन सरकार को वित्तीय वर्ष के दौरान अपने व्यय की पूर्ति के लिए भारत की संचित निधि से धन के आहरण की अनुमति प्रदान करता है। संविधान के अनुच्छेद 114(3 के अंतर्गत संसद द्वारा इस प्रकार के कानून को अधिनियमित किए बिना संचित निधि से कोई राशि नहीं निकाली जा सकती है। केंद्रीय सिविल सेवा पेंशन नियम 1972 की धारा छप्पन जे पिछले दो वर्षों में इस उपबंध को समूह क के 90 अधिकारियों और ग्रुप बी के 80 अधिकारियों के विरुद्ध उपयोग किया गया था। इन नियमों के तहत सरकार को लोकहित में सत्यनिष्ठा और अप्रभाविता की कमी के आधार पर सरकारी अधिकारियों को समय से पहले सेवानिवृत्त करने का पूर्ण अधिकार प्राप्त है। ये नियम सरकारी सेवकों की आवधिक समीक्षा और समय पूर्व सेवानिवृत्ति की नीति निर्धारित करते हैं। घरेलू प्रणालीगत रूप से महत्वपूर्ण बैंक डीएसआईबीज राज्य द्वारा संचालित बैंकों के विलय के बाद डीएसआईबीज की सूची का विस्तार हो सकता है। वर्तमान में भारतीय स्टेट बैंक, आईसीआईसीआई बैंक और एचडीएफसी बैंक डीएसआईबीज के रूप में वर्गीकृत हैं। इन्हें टू बिग टू फेल के रूप में स्वीकार किया गया है। टू बिग टू फेल का मतलब है वे फर्म जिनकी वित्तीय क्षति अर्थव्यवस्था को व्यापक नुकसान पहुँचा सकती है। डीएसआईबीज वे बैंक हैं जो अपने आकार, पार क्षेत्राधिकार गतिविधियों, जटिलता और विकल्प की कमी तथा घरेलू या वैश्विक अंतर संयोजनात्मकता के कारण प्रणालीगत रूप से महत्वपूर्ण बन जाते हैं। जिन बैंकों की परिसंपत्ति सकल घरेलू उत्पाद यानी जीडीपी के दो प्रतिशत से अधिक होती है, उन्हें इस समूह का भाग माना जाता है। डीएसआईबी फ्रेमवर्क 2014 के अनुसार आरबीआई को प्रतिवर्ष डीएसआईबी के रूप में नामित बैंकों के नामों का प्रकटीकरण करना होता है।
स्टॉप टीबी पार्टनरशिप, इसकी स्थापना वर्ष 2001 में की गई थी। इस साझेदारी का मिशन टीबी के प्रति सुभेद्य व्यक्ति की सेवा करना है। इसके अलावा इसे उन सभी के लिए उच्च गुणवत्तापूर्ण निदान, उपचार और देखभाल सुनिश्चित करना है जिन्हें इसकी आवश्यकता है। वर्तमान में इसके 1700 से अधिक भागीदार हैं, जिसके अंतर्गत अंतर्राष्ट्रीय और तकनीकी संगठन, सरकारी कार्यक्रम, अनुसंधान एवं वित्त पोषण एजेंसियां, फाउंडेशन, गैर सरकारी संगठन, नागरिक समाज तथा सामुदायिक समूह और निजी क्षेत्र शामिल है। केंद्रीय स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन को स्टॉप टीबी पार्टनरशिप बोर्ड के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है। ये बोर्ड नेतृत्व और दिशा प्रदान करता है और साथ ही सहमत नीतियों, योजनाओं के कार्यान्वयन और साझेदारी की गतिविधियों आदि की निगरानी करता है। इटली ने अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन आईएसए के फ्रेमवर्क समझौते पर हस्ताक्षर किए। आईएसए को भारत और फ्रांस द्वारा संयुक्त रूप से पेरिस में वर्ष 2015 में संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन सम्मेलन कोप 21 के दौरान प्रारंभ किया गया था। आईएसए का उद्देश्य प्रौद्योगिकी, वित्त और क्षमता के संदर्भ में सौर ऊर्जा के बड़े पैमाने पर अभिनियोजन के लिए प्रमुख साझा अवरोधों के लिए सामूहिक प्रतिक्रिया प्रदान करने के लिए देशों को एकजुट करना है। वर्ष 2018 में इस गठबंधन के फ्रेमवर्क समझौते में संशोधन किया गया है ताकि संयुक्त राष्ट्र के सभी सदस्य राज्यों के लिए आईएसए की सदस्यता के दायरे का विस्तार किया जा सके। फ्लेमिंगो। इस बार फ्लेमिंगो ने ग्रीष्म ऋतु की जल्द शुरुआत के बावजूद ओडिशा में चिल्का झील से पलायन नहीं किया है। आमतौर पर फ्लेमिंगो शीतकाल के अंतिम चरण के दौरान चिल्का झील क्षेत्र से प्रस्थान करते हैं। फ्लेमिंगो अपने चमकीले गुलाबी पंखों, शहतीर जैसी टांगों और एस आकार की गर्दन के लिए प्रसिद्ध हैं। वैश्विक स्तर पर फ्लेमिंगो की छह प्रजातियां पाई जाती हैं। भारत में इसकी दो प्रजातियां हैं, एक है ग्रेटर फ्लेमिंगो और एक है lesser flamingo. Greater flamingo least concern की श्रेणी में आता है, जबकि लेसर फ्लेमिंगो नियर थ्रेटेंड की सूची में आता है। ये फिल्टर फीडर्स हैं, यानी ये शिकार और जल को एक साथ ग्रहण करते हैं और फिर जल को छानकर बाहर कर देते हैं। उनकी गुलाबी रंग की विशेषता के लिए लवणीय जल झींगा और शैवाल का भक्षण उत्तरदायी है। इसके साथ ही ये अंक समाप्त होता है। अगले अंक में फिर मुलाकात होगी कुछ अन्य महत्वपूर्ण खबरों के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिए, सुरक्षित दूरी बनाए रखिए, मास्क पहनिए। नमस्कार।